दान करने से रुपया जाता है, लक्ष्मी जी नहीं। घड़ी बंद करने से घड़ी बंद होती है, समय नहीं। झूठ छुपाने से झूठ छुपता है, सच नहीं। इसलिए सच्चे मन से हमेशा समय का सदुपयोग कीजिए। आपको समृद्धिवान बनने से कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि हम सभी का लक्ष्मी पर उतना ही अधिकार है। हम सभी जगत पालन करता विष्णु जी के ही संरक्षण में है। देश विदेश में बैठे सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं हूँ Mohit Kamal Shrimali और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल में और अक्षय तृतीया पर अपनी राशि अनुसार धन प्राप्ति के उपाय के इस विशेष एपिसोड में। कहा जाता है कि अक्षय तृतीया सर्वसिद्ध मुहूर्त है। जिस तरह दीपावली के दिन लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त की जा सकती है, उसी तरह अक्षय तृतीया को भी लक्ष्मी की प्राप्ति के लिए उपाय किए जा सकते हैं। अब अक्षय तृतीया यह कहा जाता है, अक्षय का मतलब है जो कभी क्षय ना हो, सर्वमान्य शुभ दिन है और इस पर आप भी अपनी राशि के अनुसार उपाय कर सकते हैं और लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं। वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तीसरी तिथि को आप अक्षय तृतीया मनाते हैं, जिसे आखा तीज भी कहा जाता है। और इस वर्ष अक्षय तृतीया के दिन पाँच शुभ संयोग भी बन रहे हैं। गजकेसरी योग वृषभ, सिंह और कन्या राशि वालों के लिए धन समृद्धि और सफलता में वृद्धि के योग बनाएँगे। धन योग जो कि मीन राशि वालों के लिए आर्थिक लाभ और कारोबार में वृद्धि होने के योग बनाएँगे। शुक्र आदित्य योग, यह योग विशेष रूप से वृषभ राशि, तुला, मकर राशि वालों के लिए प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन में खुशियाँ लाने वाला है। शश योग कर्क, वृश्चिक और मीन राशि वालों के लिए मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि लेकर के आएगा। तो वहीं मालव्य राजयोग मीन राशि वालों के लिए अचानक धन लाभ और नई संपत्ति प्राप्ति होने के योग बनाने वाला है। आपको यह बता दूँ कि अक्षय तृतीया का शुभ मुहूर्त क्या है। तो सबसे पहले तृतीय तिथि की शुरुआत 10 मई 2024 को सुबह के समय चार बजकर के सत्रह मिनट से होगी और समापन 11 मई 2024 की रात्रि को दो बजकर के पचास मिनट पर होगा। पूजा का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त कहा जाए तो 10 मई 2024 की सुबह को पांच बजकर के इकतीस मिनट से शुरू होकर के दोपहर के बारह बजकर के उन्नीस मिनट तक रहने वाला है। ऐसे में इस बात का भी ध्यान रखना है कि सोना खरीदने के इच्छुक अगर आप हैं तो पूरे ही दिन किस समय में आप खरीद सकते हैं उस समय भी आपको मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले सुबह के समय आपको मिलेगा लाभ का चौघड़िया, अमृत का चौघड़िया और चर का चौघड़िया। जो समय है पांच बजकर के इकतीस मिनट से दस बजकर के सैंतीस मिनट तक दस तारीख की सुबह।
इसके पश्चात अपराह्न काल में आपको मिलेगा शुभ का चौगड़िया, जो है बारह बजकर के उन्नीस मिनट से दो बजकर के एक मिनट तक। फिर चरका चौघड़िया शाम के समय पांच बजकर के छब्बीस मिनट से सात बजकर के आठ मिनट तक। इसके पश्चात लाभ का चौगड़िया आपको रात्रि में प्राप्त होगा, जो है नौ बजकर के तिरालीस मिनट से ग्यारह बजकर के एक मिनट तक, और अंत में बारह बजकर के उन्नीस मिनट से लेकर के ग्यारह मई की मध्य रात्रि दो बजकर के पचास मिनट तक। ये सभी समय सोना खरीदने के लिए बहुत बहुत ज्यादा शुभ है। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ सोना ही खरीदा जा सके। सबसे पहले शुरुआत करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि के स्वामी ग्रह मंगल हैं। अग्नि, विद्युत, शक्ति, युद्ध, भूमि, होटल और ट्रांसपोर्ट के कार्य में आपको सफलता देने वाले हैं। इस राशि के जातकों को आज के दिन सुबह के समय नदी या समुद्र या तो फिर बहते पानी में स्नान कर सूर्य को जल देना चाहिए। संपत्ति क्रय करने का योग भी आपके लिए आज के दिन बन रहा है। और मेष राशि के जातकों को लाल कपड़े में सवा किलो मसूर दाल का दान करना बहुत ज्यादा शुभ साबित हो सकता है। फिर बात आती है वृषभ राशि की। तो आपके स्वामी जो है, राशि के स्वामी जो हैं वो है शुक्रदेव, दैत्य गुरु शुक्र कहे जाते हैं, जो सुख प्रदान करने वाले हैं। तो आपको अक्षय तृतीया के दिन कलश में, साधारण कोई भी कलश हो सकता है, तांबे का हो, पीतल का हो, लोहे का हो या तो फिर चांदी का, ये आप पर निर्भर करता है कि आप कैसा कलश लेते हैं, उसमें जल भर करके आप दान कर सकते हैं। अब इस राशि के जातकों को चीनी, सफेद वस्त्र ब्राह्मणों को या तो फिर मंदिर में दान करनी चाहिए और पिताजी को उपहार के रूप में सफेद रंग का शर्ट, चोला, कुर्ता ये आप दे सकते हैं। पत्नी या तो फिर माताजी के लिए बहुमूल्य वस्तु खरीदना आपके लिए लाभकारी निर्णय सिद्ध हो सकता है। धन वृद्धि के लिए सफेद बर्तन में पानी भर करके उसके कुछ गंगा जल डाल करके सफेद कपड़े से उसका मुंह बंद कर दीजिए। और 11 तारीख को, ये कहेंगे 11 तारीख की दोपहर को आप इस बर्तन को जिसमें आपने पानी भर करके ढका है उसको मंदिर में रखवा दीजिए। ऐसा करने से धन वृद्धि का योग बनेगा। फिर बात होती है मिथुन राशि की। तो आपके लिए बुध है जो आपकी राशि के स्वामी हैं। बुध की राशि मिथुन में जिनका जन्म हुआ है उन्हें आज मूंग की दाल का दान अवश्य ही करना चाहिए। हरे वस्त्र का भी दान कर सकते हैं। गायों को हरी घास, पालक या हरी पत्तेदार सब्जी खिला सकते हैं। इससे आप और अगर कुछ करना चाहते हैं तो जवाहरात और खेती की जमीन खरीदना भी आपके लिए सौभाग्यशाली सिद्ध हो सकता है। जो लोन लेना चाहते हैं, कर्ज लेना चाहते हैं, आपका इस समय में लोन लेने का अवसर भी मिल सकता है। अक्षय तृतीया के दिन कांसे के बर्तन में हरी दाल, हरे कपड़े में पोटली बना करके पूजा स्थल में रख दीजिए। इससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, सुख और धन बढ़ेगा। अगले इस कटोरे को दाल सहित आप दान किसी जरूरतमंद इंसान को कर सकते हैं।
फिर बात आती है कर्क राशि की, तो आपकी राशि के स्वामी चंद्रमा है। कर्क राशि के व्यक्तियों को अक्षय तृतीया के दिन चांदी में मोती जड़वा करके धारण करना शुभ साबित होगा। पर इस बात का ध्यान दीजिएगा कि कोई भी रत्न जब धारण किया जाए तो अपनी कुंडली को देख करके, समझ करके फिर ही धारण कीजिएगा। आप इस दिन चीनी, सफेद वस्त्र ब्राह्मणों को या फिर मंदिर में दान भी कर सकते हैं। आज के दिन व्रत अवश्य ही रखिएगा क्योंकि यह आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकता है। अपनी माता जी को सोना या फिर चांदी का कोई उपहार स्वरूप दे सकते हैं। चाहे तो चांदी की पायल हो सकती है, सोने की छोटी सी अंगूठी या फिर झुमके आप दे सकते हैं। पूर्व दिशा में चांदी का एक सिक्का जल पात्र में रख दीजिएगा। ऐसा करने से आपकी इनकम बढ़ेगी, तो वहीं बिना बात के खर्चे हैं, अनएक्सपेक्टेड खर्चे हो जाते हैं, तो उनमें कमी आ जाएगी। फिर बात होती है सिंह राशि की, तो आपके राशि के स्वामी ग्रह ग्रहों के राजा सूर्य हैं, तो वहीं राशि में आपको भी राजा ही कहा जाता है। आपको अक्षय तृतीया पर सबसे पहले उगते हुए सूर्य को अर्घ देना है। इसके बाद में गुड़ का दान करना है। पिताजी और दादा को सोना या फिर चांदी की कोई भी वस्तु का उपहार देने से आपको और ज्यादा फायदा मिल सकता है। आपके रुके हुए काम जो हैं वो पूरे हो सकते हैं, उनका आशीर्वाद ले लीजिएगा, सौभाग्य की प्राप्ति हो सकती है। सरकारी नौकरी मिलने की भी संभावनाएं बढ़ सकती हैं। तो वहीं चीनी मिट्टी के बर्तन में समुद्री नमक, जिसे सी सॉल्ट कहते हैं, रॉक सॉल्ट कहते हैं, या सेंधा नमक डाल करके उसको पूरे घर में घुमाइएगा। इसे पूजा स्थान में रख दीजिए, क्योंकि सी सॉल्ट कहा जाता है, रॉक सॉल्ट नेगेटिविटी सोक करता है, तो घर की नेगेटिविटी अगर सोक हो जाएगी तो पॉजिटिविटी फ्लो आपके घर में बढ़ेगा। स्वास्थ्य है और धन है, उसका लाभ आपको और आपके परिवार को प्राप्त होगा। फिर बात करते हैं कन्या राशि की, तो आपके राशि के स्वामी ग्रह बुध हैं और कन्या राशि में जिनका जन्म हुआ है उन्हें कपूर को जला करके पूरे घर में घुमाना है। हरी चूड़ियां, श्रृंगार की सामग्री और मूंग की दाल का आदान कर दीजिएगा। अक्षय तृतीया पर अपनी राशि के अनुसार अगर पन्ना धारण कर सकते हैं, कुंडली अगर आपको अलाउ करे, इस बात का अवश्य ध्यान दीजिएगा। सही ज्योतिषी को दिखा करके परामर्श लीजिएगा, उसके पश्चात ही पन्ना धारण कर सकते हैं। और अगर पन्ना नहीं पहन सकते, नहीं ले सकते, तो ऑनिक्स धारण किया जा सकता है। ऐसा करने से कन्याओं के विवाह का योग बनेगा। और इस दिन सूर्य पूजा करें, गणेश पूजा कर पंडित और घर की कन्याओं को उपहार देना आपके लिए बहुत ज्यादा लाभदायक सिद्ध हो सकता है। फिर बात होती है तुला राशि की, तो वैभव और विलासिता के स्वामी शुक्रदेव आपकी राशि के स्वामी हैं। जीवन साथी हो या अविवाहित, अपने मित्र को हीरा, सोना, चांदी इसकी वस्तुएं गिफ्ट कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हीरा मतलब एक कैरेट का हो, बड़ा हो, 20 पॉइंटर का हो। जो डेकोरेटिव हीरे आते हैं वो भी पहनाए जा सकते हैं, उसको भी रिंग पे लगा करके आप गिफ्ट पे दे सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हीरा बहुत बड़ा हो। पर इस बात का भी ध्यान दीजिएगा कि हीरे के अभाव में अमेरिकन डायमंड ना ले लें।
ऐसा अगर आप उपाय कर पाते हैं तो विदेश यात्रा और नए वाहन खरीदने का अवसर आपको भी मिल सकता है। समृद्धिवान बनने के लिए अक्षय तृतीया के दिन सफेद कपड़े को आप दान कर सकते हैं। हीरा या सफेद ओपल या फिर जरकन धारण किया जा सकता है। यह आपको उन्नतिदायक स्थितियां प्रदान कर सकता है। घर में और ऑफिस में सफेद रंग की या चांदी की लक्ष्मी प्रतिमा अवश्य ही स्थापित कीजिएगा, इससे शानदार उपलब्धियां आपको मिल सकती हैं। फिर बात होती है वृश्चिक राशि की, तो आपके स्वामी मंगल हैं। एक बोतल में शहद भर करके उसे लाल कपड़े में लपेट करके घर के दक्षिण दिशा में आप रख दीजिएगा। अक्षय तृतीया को बड़े भाई को तांबे के बर्तन या फिर पत्नी को गहने उपहार में दे दीजिए, यह आपके लिए किस्मत खोलने वाला सिद्ध हो सकता है, लाभदायक सिद्ध होगा। अदालती कार्रवाई से मुक्ति मिलेगी, तो वहीं और नई अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती हैं। आज के दिन मूंगा धारण करना आपके स्वास्थ्य और धन वृद्धि के लिए बहुत ही ज्यादा अनुकूल सिद्ध हो सकता है। फिर बात होती है धनु राशि की, तो इस राशि के स्वामी बृहस्पति देव हैं। देव गुरु बृहस्पति कहे जाते हैं। पीले कपड़े में हल्दी लपेट करके पूजा स्थान में आज के दिन रख दीजिएगा। फिर धार्मिक पुस्तकें श्रद्धालुओं में या फिर मंदिरों में आप बांट सकते हैं आज के दिन। और जो आपकी राशि के लोग हैं, आज के दिन स्नान कर सूर्य को अर्घ अवश्य दीजिएगा और गुरु को पहले वस्त्र प्रदान कीजिएगा। अरहर की दाल के लड्डू और सोने की वस्तु माताजी को उपहार में आप दें तो सर्वश्रेष्ठ सिद्ध हो सकता है। शिक्षा और प्रकाशन यानी कि पब्लिकेशन से अगर आप जुड़े हैं तो ये आपका काम चल पड़ सकता है। फिर बात होती है मकर राशि की, तो आपके राशि के स्वामी सर्वोच्च न्यायाधीश शनि है। इस दिन जो मकर राशि के लोग हैं, जरूरतमंद लोगों को काली दाल, वनस्पति तेल, स्टील के बर्तन में या फिर उपहार में देने आपके लिए शुभ साबित हो सकता है। पेंडिंग मुकदमे जो हैं उनका निपटारा बहुत जल्दी से हो सकता है। तो वहीं अक्षय तृतीया के दिन किसी बॉटल में तिल का तेल भर करके काले कपड़े में लपेट करके इसके घर की पूर्व भाग में आप रख दीजिएगा। कुछ दिनों बाद या ये कहा जाए अगले शनिवार को इसे आप दान कर दीजिएगा। आज के दिन 11 बार दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ अवश्य ही कीजिएगा। यह आपके भाग्य को बलवान बना सकता है। आपके प्रयास के अनुरूप धन बढ़ता चला जाएगा। फिर बात करते हैं कुंभ राशि की, तो आपके राशि के स्वामी भी न्यायाधीश शनिदेव हैं। किसी भी भिखारी या तो फिर जरूरतमंद को आर्थिक सहायता प्रदान कर दीजिएगा। इससे भाग्य भी बलवान होगा तो सामने वाले की मदद भी। तिल, लोहा, स्टील, नारियल, इनका आप दान अगर करते हैं तो बहुत ही शुभ साबित होगा और इससे नौकरी में पदोन्नति और व्यवसाय में नए अवसर आपके मिलने शुरू हो सकते हैं। धन और सुखों में वृद्धि के लिए नीलम पहना जा सकता है, पर नीलम पहनने से पहले इस बात का ध्यान दीजिएगा कि किसी सही ज्योतिषी को अपनी कुंडली अवश्य दिखाएं, ताकि वो आपको बता सके कि क्या ये रत्न पहनना आपके लिए सही है या नहीं है। क्योंकि नीलम जितनी जल्दी रंक को राजा बना सकता है तो राजा को रंक भी बनाने की क्षमता रखता है।
कई लोग कहते हैं नीलम ऐसा है नहीं, पर जिसने पहना है उसे बहुत अच्छे से समझ में आता है। कहा जाता है कि किसी का जीवन खराब करना हो तो उसे बिना सोचे समझे नीलम पकड़ा दो। अगर उसके लिए सही होगा तो उसे फर्श से अर्श तक पहुँचा सकता है, पर दुश्मनी निभाने के लिए इंसान यही देखता है कि नीलम सूट ना करे तो अर्श से फर्श पर घिरा भी सकता है। फिर बात होती है मीन राशि की। तो मीन राशि के स्वामी ग्रह बृहस्पति देव हैं और इस राशि वालों को शिवलिंग पर जल चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय इस मंत्र का उच्चारण करना है। मां, बहन, बेटी, पत्नी, इनको सोने के गहने या फिर पीतल के बर्तन उपहार स्वरूप देना आज के दिन शुभ साबित होगा। कोशिश करें कि गरीब कन्याओं को पुस्तकें या फिर शिक्षा की सामग्री दे सकें तो अति शुभ है। तो वहीं अगर उनकी पढ़ाई का खर्चा आने वाले एक से दो साल के लिए अगर आप उठा सकें तो और भी ज्यादा बेहतर है। ऐसा करने से घर परिवार में कन्या के विवाह का योग अवश्य ही बनेगा। मकान हो, दुकान हो या फार्म हाउस, मैं हमेशा कहता हूं property, land, building, commercial property खरीद सकते हैं। फार्म हाउस क्योंकि नीड नहीं है, वांट है, ये लग्जरी है। फार्म हाउस खरीदने तक के योग बन सकते हैं। पीले रंग के वस्त्र में पीली सरसों और कुछ सिक्के बांध करके पूजा स्थान में या ईशान कोण में आप रख दीजिए। किसी बुजुर्ग व्यक्ति को वस्त्र दान कर उनका आशीर्वाद अवश्य ही लीजिएगा और पिता और गुरुजनों का सम्मान कर इससे आपका धन और सम्मान दोनों ही बढ़ते रहेंगे। आज के एपिसोड में बस इतना ही। हमेशा की तरह प्रार्थना यही करता हूँ कि आपका और हमारा परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे और सुरक्षित रहे। घर में बड़े बुजुर्गों का साथ और आशीर्वाद हमेशा ऐसे ही हमारे साथ में बना रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।